हेलो बच्चों, आज कक्षा तीन में हमारा विषय है गणित और उपविषय लेने देने का खेल। तो चलिए मिलकर इन प्रश्नों को हल करते हैं। प्रश्न नंबर एक, दस दस की छलांग लगाते हुए गिनकर हल करें। एक आपके लिए पहले से किया गया है। तो इसका पहला जो पार्ट है छियालीस घटा सत्ताईस, वो आपके लिए ऑलरेडी किया हुआ है। अगला करते हैं पचास घटा पैंतीस। तो हम शुरू करते हैं पैंतीस से। तो पहले लिखेंगे हम पैंतीस। पैंतीस के बाद दस की छलांग लगेगी तो आएगा पैंतालीस, और पैंतालीस के बाद दस की छलांग लगने पर आएगा पचपन। लेकिन हमें जाना है पचास तक, तो पचास तो पचपन से पहले है, तो कितना पहले है? ये पाँच पहले है, तो हम घटाएंगे पाँच। तो हम अपना उत्तर इस प्रकार लिख सकते हैं, दस जमा दस घटा पाँच, तो ये आएगा पंद्रह। तो इसका उत्तर हुआ हमारा पंद्रह। अगला करते हैं, अब हमें घटाना है सत्तर में से चालीस को। तो चलिए पहले लिखते हैं चालीस, उसके बाद दस की छलांग लगेगी तो आएगा पचास, पहले लिखते हैं चालीस, उसके बाद दस की छलांग लगेगी तो आएगा पचास, फिर साठ और फिर सत्तर। तो हमें यहाँ पर सत्तर ही चाहिए। तो हम देखते हैं एक छलांग, फिर दूसरी छलांग और फिर तीसरी छलांग। तो तीनों छलांग में हमें दस जमा किए, तो इसका उत्तर होगा दस जमा दस जमा दस, जो कि है तीस। तो ग का उत्तर हुआ तीस।
इसी प्रकार अगला प्रश्न करते हैं, पिचहत्तर घटा छप्पन। तो अब हम शुरू करेंगे छप्पन से। तो पहले हम लिखेंगे छप्पन, दस की छलांग लगाएँगे तो आएगा छियासठ और फिर दस की छलांग लगाएँगे तो आएगा छिहत्तर। लेकिन हमें जाना है पिचहत्तर तक, तो पिचहत्तर तो छिहत्तर से पहले है, तो हमें एक स्टेप वापस जाना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें करना होगा घटा एक। तो इसका उत्तर आएगा दस जमा दस घटा एक, जो कि है उन्नीस। तो पिचहत्तर घटा छप्पन का उत्तर होगा उन्नीस। चलिए अगले प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर दो, त्रिभुज की प्रत्येक भुजा पर दिए गए अंकों का जोड़ त्रिभुज के बीच में दी गई संख्या के बराबर होना चाहिए। लुप्त संख्या लिखिए। तो हमारे पास इस लाइन में का हम देखते हैं तो दो संख्या दी हुई हैं, सात और दो। अगर हम सात और दो को जोड़ते हैं तो हमारे पास आता है नौ। तो हम नौ में क्या जोड़ें कि बारह आए, तो हम नौ में जोड़ेंगे तीन। इसको बारह में से नौ घटाकर भी इसका उत्तर आ सकता है, तो यहाँ पर आएगा तीन। इसी प्रकार अगले में देखते हैं सात और चार ग्यारह, तो ग्यारह में हम एक जोड़ेंगे तो आएगा बारह, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक। अगला है दो और चार छः, तो बारह में से छः घटाएँगे तो हमारे पास आएगा छः। अब दो में छः जोड़ेंगे आठ और चार बारह, तो हमारा उत्तर ठीक है। अगला प्रश्न करते हैं। तो यहाँ हमें दो संख्या दी हुई है, छः और दो। तो छः में अगर हम दो जोड़ें तो आएगा आठ। अब पंद्रह में से आठ घटाएँ तो हमारे पास आएगा सात। तो अगर हम सात और दो जोड़ें तो नौ, नौ और छः पंद्रह। इसी प्रकार सात में तीन जोड़ें तो दस और पाँच पंद्रह, और इधर छः और पाँच ग्यारह और चार पंद्रह।
चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर तीन, दो से ग्यारह तक की संख्याओं का प्रयोग करते हुए लुप्त संख्या इस प्रकार ज्ञात कीजिए कि प्रत्येक लाइन में लिखी संख्या का जोड़ बीस हो। तो हमें पिछले क्वेश्चन की तरह ही इसको भी करना है। जैसे आठ और दो को जोड़ें तो आएगा दस। अब दस में हम क्या जोड़ें कि आएगा कि बीस आए, तो हम यहाँ लिखेंगे दस। इसी प्रकार दस और छः सोलह, सोलह में जोड़ें चार तो आएगा बीस। सात और चार ग्यारह, ग्यारह में जोड़ें नौ तो आएगा बीस। आठ और नौ सत्रह, सत्रह में हम जोड़ें तीन तो आएगा बीस। ख, नौ और चार तेरह, तेरह में अगर हम जोड़ें सात तो आएगा बीस, या फिर बीस में से हम तेरह घटाएं तो आएगा सात। अब है छः और चार दस, बीस में से दस घटाएं तो आएगा दस। अगला है सात और दो नौ, बीस में से नौ घटाएं तो आएगा ग्यारह। इसी प्रकार आठ और नौ सत्रह, सत्रह में हम तीन जोड़ें तो आएगा बीस। प्रश्न नंबर चार, खाली बॉक्स में उचित संख्या भरें। तो हमें यहाँ पर संख्या भरनी है। जैसे पहली है नब्बे, तो नब्बे में से पचास हम घटाएं तो आएगा चालीस। नब्बे में से दस घटाएं तो आएगा अस्सी। नब्बे में से अगर हम तीस घटाएं तो आएगा साठ। और नब्बे में से पैंतालीस घटाएं तो आएगा पैंतालीस। इसी प्रकार चालीस में हम क्या जोड़ें कि आए छियासठ, तो हम लिखेंगे छब्बीस। तैंतीस में तैंतीस जोड़ने पर छियासठ आएगा और बीस में छियालीस जोड़ने पर छियासठ आएगा। इसी प्रकार छत्तीस में तीस जोड़ने पर छियासठ आएगा। प्रश्न नंबर पाँच, नीचे दिए गए सवालों को हल करें। तो पहला है दो सौ पैंतालीस जमा दो सौ अट्ठावन, तो आठ में हम पाँच जोड़ें तो आएगा तेरह, तेरह का तीन हासिल एक, तो पाँच और चार नौ, नौ में एक जोड़ें तो आएगा दस, दस का जीरो और हासिल एक, दो और दो चार और एक पाँच।
अगला प्रश्न करते हैं, पाँच और चार नौ, और नौ में जीरो जोड़ें या शून्य जोड़ें तो आएगा नौ, और तीन और एक चार। अगला, दो में एक जोड़ें, दो में एक जोड़ें तो आएगा तीन। अब छः में नौ जोड़ें तो आएगा पंद्रह, पंद्रह का पाँच हासिल एक, पाँच और दो सात और एक आठ। अगला, छः में हम तीन जोड़ें तो आएगा नौ, नौ में नौ जोड़ें तो आएगा अट्ठारह का आठ हासिल एक, दो और एक तीन और एक चार। छः में चार जोड़ें तो आएगा दस का हासिल एक, आठ और जीरो आठ और एक नौ। पाँच में तीन जोड़ें तो आएगा आठ। अब आठ में दो जोड़ें तो आएगा दस, दस की जीरो और हासिल एक। आठ और दो दस और एक ग्यारह का एक हासिल एक। पाँच और दो सात और एक आठ। तो आज की वर्कशीट यहाँ पर कंप्लीट होती है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.